घर आने के बाद दोस्तों मैं <clears throat> बड़े बड़े क्रिएटर्स के पास गया था ताकि मुझे सपोर्ट मिल सके। आदर्श आनंद भैया के पास भी गया था, अरविंद अकेला कल्लू सर के पास गया था, गोलू गोल्ड भैया के पास गया था, मनी महाराज भैया के पास गया था, काफ़ी लोगों के पास गया था दोस्तों मैं कि कुछ मुझे सपोर्ट मिल सके। उसके बाद तो दोस्तों मेरी दुनिया ही अलग हो गई। लेकिन सुन के अच्छा लगा कि जो बंदा गाली देता था वो श्रवण भाई आज बोल रहा है बाई क्रिएशन टीम में आने के बाद। Hello friends, welcome back to my new blog video. तो दोस्तों मेरा चैनल मोनेटाइज होने के बाद यह मेरा दूसरा ब्लॉग है और आज मैं दोस्तों आप लोगों को बतलाऊंगा अपनी कहानी। शुरू से शुरुआत करते हैं दोस्तों, तो बस आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए। दोस्तों 2019 में मैं वीडियो बनाना शुरू किया था। 2018 के लास्ट कहिए या उन्नीस उन्नीस के शुरुआती, उतना ख्याल नहीं है ठीक से। उस समय टिकटॉक था दोस्तों। टिकटॉक पर वीडियो बनाते बनाते काफ़ी मेरा वीडियो चलने लगा और वीडियो चलते चलते दोस्तों काफ़ी मैं वायरल हो गया। तो उसकी वजह से दोस्तों मुझे काफ़ी इवेंट शो करने को मिला। पटना, दिल्ली, मुंबई, रांची, पटना में मतलब बिहार में सबसे ज़्यादा हमको मिला। अभी भी अभी भी मैं बिहार में ही हूँ दोस्तों। तो बिहार में हमको सब सबसे ज़्यादा हमको इवेंट शो मिला करने के लिए। काफ़ी मैं इवेंट शो किया। उसके बाद दोस्तों टिकटॉक बंद हो गया। टिकटॉक बंद होने के बाद सब मेरा सब कुछ ख़त्म हो गया। टिकटॉक टिकटॉक पर 22 लाख मेरी फैमिली थी, वो भी सब ख़त्म। उसके बाद मैं यूट्यूब पर वर्क करना शुरू किया, लेकिन कर नहीं पाया क्योंकि उस समय मेरा टीम था नहीं और मैं तब अकेले था। और अकेले होने की वजह से दोस्तों मैं कुछ कर नहीं पाता हूँ। मतलब कि मैं क्या, कोई भी बंदा अगर चाहे कि मैं अकेले कुछ कर लूँ तो नहीं कर पाएगा। तो उस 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 तरह मैं यूट्यूब पर भी एक्टिव नहीं हो पाया। और उसके बाद ब्लॉग ब्लॉग बनाना शुरू किया तो ब्लॉग मेरा चलता नहीं था। तो दोस्तों मैं चला गया हैदराबाद। हैदराबाद कुछ दिन लोहा के फैक्ट्री में काम किया। तो वहाँ के भी काफ़ी लोग मुझे वीडियो देखते थे तो अथी किए और काफ़ी वहाँ भी मिलने के लिए लोग आने लगे। तो मुझसे ये ठीक नहीं लगा कि मैं वहीं कंपनी में काम कर रहा हूँ और काफ़ी लोग आते थे, तो मैं वहाँ से घर चला आया।
घर आने के बाद दोस्तों मैं <clears throat> बड़े बड़े क्रिएटर्स के पास गया था ताकि मुझे सपोर्ट मिल सके। आदर्श आनंद भैया के पास भी गया था, अरविंद अकेला कल्लू सर के पास गया था, गोलू गोल्ड भैया के पास गया था, मनी महाराज भैया के पास गया था, काफ़ी लोगों के पास गया था दोस्तों मैं कि कुछ मुझे सपोर्ट मिल सके। सपोर्ट मिला लेकिन आ, कुछ हो नहीं पाया मेरा। तो फिर मैं आ, चला गया, आ, ये सब बंद करके चला गया दोस्तों मैं गुजरात। गुजरात गया दोस्तों मैं सुजुकी मारुति कंपनी में। मारुति सुजुकी कंपनी में जाने के बाद दोस्तों मैं वहाँ काम शुरू करना मतलब कि काम किया। और वहाँ तो बहुत अच्छा था, केवल शाम का खाना बनाना था, नहीं तो सुबह सुबह का और दोपहर का खाना मिलता था दोस्तों कंपनी में ही, और बहुत अच्छा अच्छा भोजन मिलता था, मज़ा आता था खाने में। तो उसके बाद 2023 के फरवरी में मैं गया था, फरवरी के शुरुआत में, और 2023 के फरवरी के लास्टे में, उसी उसी साल लास्ट में मैं घर वापस आ गया। नया एक यूट्यूब चैनल बनाया काम करने के लिए। ये Shravan Kashyap vlog जो है ये पूरे एक साल हो गया, यही चैनल हम बनाए थे दोस्तों। और बनाने के बाद फिर मैं ब्लॉग बनाना शुरू किया और फिर मैं काफ़ी लोगों के पास गया, अपने बलिया में भी काफ़ी जगह पर घूमा और काफ़ी लोगों के साथ मिलकर वीडियो बनाने की, अच्छा अच्छा वीडियो मतलब ब्लॉग, क्योंकि मैं अकेला हूँ और मेरा आ, क्या बोलते हैं स्टारडम पूरा ख़त्म हो गया था। तो पूरा स्टारडम ख़त्म हो गया था, तो मेरे ऊपर पैसा लगाने के लिए कोई नहीं सोचता, या मतलब मैं ये कहूँ कि मैं टीम बनाने के लिए सोचता भी ना तो दोस्तों आ, कोई सपोर्ट नहीं करता था तब। तो इसलिए मुझको ब्लॉग बनाना पड़ा। आ, मैं सोचा कि ब्लॉग ही बनाऊंगा अपना। और उधर साउंड ज़्यादा आ रहा था, उधर गाना बज रहा है, तो मैं इधर आ गया, क्योंकि गाना वाना आएगा कॉपीराइट मार देगा तो फिर चैनल बंद हो जाएगा मेरा। अभी तो हाल ही में तो मोनेटाइज हुआ कल परसों, आप अपने वीडियो देखा होगा आप लोगों ने। <clears throat> तो दोस्तों फिर मैं दोबारा भी दोबारा गया था मनी मेराज भैया के पास। और सबसे पहले जब मनी मेराज भैया के पास गया था तो मेरा मोबाइल चोरी हो गया था, तो वो एक दस हज़ार का मोबाइल भी खरीद के दिए थे, अच्छा फ़ोन था इन्फिनिक्स का।
और उसके आ, मेरा सिम भी वही खुलवाए थे बिहार, आ, सिम भी वही खुलवाए थे बिहार का ही। और उसके बाद मैं वहाँ एक यूट्यूब चैनल पर भी काम किया कुछ दिन तक, लेकिन वो लोग भी हमको जिनके यहाँ काम किया वो लोग भी हमको घर पहुँचा दिए। अच्छे से बात कोई नहीं करता था या जो कहिए, क्योंकि मेरा स्टार्टअप पूरा ख़त्म हो गया था तो शायद इसकी इस वजह से मुझे अपने टीम में नहीं लेना चाहते थे या कुछ भी, अब जो भी हो, लेकिन मुझे तो यही लगता था, उन लोगों को लगा कि मुझे अपने वीडियो में ले लेंगे तो वीडियो चलेगा, लेकिन जैसे पहले चलता था वैसे आ, मेरे वीडियो में जाने के बाद भी चला। तो वो लोग मुझे अपने घर के जाने के लिए रास्ता दिखा दिए, तो मैं घर चला गया। घर जाने के बाद दोस्तों एक दिन मैं अपना दुख जाहिर करके वीडियो बनाया था कि 2019 में जब टिकटॉक था तो काफ़ी लोग मुझे सपोर्ट करते थे, काफ़ी लोग मुझे देखते थे और पूरा मतलब पूरा ये अपने बारे में बतला कर वीडियो डाला था। वह वीडियो पहुंचा मुजफ्फरपुर ज़िला में अमित परिमल भैया के पास। तो अमित भैया हमको कॉल किए, उसी जिस दिन मैं वीडियो डाला उसी दिन अमित भैया हमको कॉल किए और बोले कि आप हमारे साथ रहिए, आप हमारे साथ रहिए, आप कल ही गाड़ी पकड़ लीजिए। दोस्तों उस दिन मेरे मोबाइल में रिचार्ज भी नहीं था, उस दिन रिचार्ज करने कराने तक के लिए पैसे नहीं थे मेरे पास। तो अमित भैया उस दिन मेरा मोबाइल रिचार्ज करवाए और बोले कि आप आइए मुजफ्फरपुर, मेरे घर पे रहिए और हम आपको हर तरह से मदद करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको आ, हर वह मतलब कि पूरा सपोर्ट करने के लिए भैया बोले, सीधी सीधी बात है। तो मैं आ, उसके दो दिन बाद ही दोस्तों ट्रेन पकड़ा और ढोली जंक्शन उतर गया मुजफ्फरपुर। और उसके बाद घर पे भैया हमको आए थे गाड़ी से लेने के लिए अपना सफ़ेद वाली कार से। उसके बाद उसके बाद तो दोस्तों मेरी दुनिया ही अलग हो गई। जो मुझे गाली देकर बुलाते थे वो भैया भैया हमको बोले हैं, बोल रहे हैं। हम एक वीडियो में देखे जिनके साथ मैं काम किया वो हमको बोलते थे मतलब कि तू तड़ाक गाली के साथ संबोधित करते थे। लेकिन कल ही हम एक वीडियो देखे, उसमें आ, किसी को लेकर बात पूछा गया था तो उसमें मेरे मेरा भी बात डाले हैं, श्रवण भाई बोले हैं, श्रवण भाई का ये वो मतलब उससे मुझे कोई अथी नहीं है, लेकिन सुन के अच्छा लगा कि जो बंदा गाली देता था वो श्रवण भाई आज बोल रहा है बाई क्रिएशन टीम में आने के बाद। तो दोस्तों यही है मेरी कहानी और बस अमित भैया अभी गाना गाने के लिए पटना गए हैं, आज शूटिंग नहीं था तो मैं सोचा कि आज अपनी कहानी आप लोगों को हम सुना दें, बता दें, क्योंकि और दोस्तों बाई क्रिएशन मुझे एक कलाकार नहीं मानता है। इस बात की सबसे बड़ी खुशी है कि बाई क्रिएशन के प्रोडक्शन के मालिक या फैमिली कोई मुझे कलाकार नहीं मानता है, सब अपने घर के एक मेंबर मानते हैं। और इसके लिए अंशु भैया को, अमित भैया को दिल से धन्यवाद। बस दोस्तों मैं ब्लॉग को ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा, मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ, तब तक bye bye, take care, love you, rose रोज। एक क्वेश्चन।